हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने channel cook together W Savita में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ गुणों से भरपूर पराठे की recipe शेयर करूंगी, जिसमें आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम और बहुत सारे पोषक तत्व इसमें पाए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैंने ले लिया है एक आंवला और इसको अच्छे से धो करके महीन वाले ग्रेटर से इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे। आंवला बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक गुणों से भरपूर है, हमको खाना चाहिए चाहे किसी भी रूप में। तो इसे मैंने बहुत ही कम मिर्च मसालों के साथ बनाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे देखिए, सारे मसाले डाल करके इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और पहले से ही मैंने आटा लगा करके रखा था, उसमें से एक आटे का पेड़ा काटेंगे और इस तरीके से गोल कटोरी की तरह बना लेंगे। फिर इसके अंदर अपने सारे आंवले के फिलिंग को भर देंगे, अच्छे से दबा दबा के भरेंगे। एक अंगूठा अंदर रख करके इस तरीके से मोड़ेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये मुड़ जाता है। और मोड़ करके फिर इस तरीके से बंद कर देंगे और फिर हल्के हाथों से पराठा बेल करके तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, आप भी इस पराठे की recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि आपका ये पराठा कैसा बना। तो बस पराठा बेलने के बाद इसको तवे पे सेक लेंगे पराठा डाल करके। फिर इसके बाद थोड़ा सा तेल डालेंगे और फिर अलट पलट कर इसको बहुत ही अच्छी तरीके से सेक लेंगे। तो आप जब इस पराठे को बना करके खाएंगे तो आपको ये थोड़ा सा कसैला लगेगा, क्योंकि आंवला कसैला होता है, खट्टा भी होता है। आंवला खाने के बाद अगर आप पानी पिएंगे तो आपको मीठा मीठा सा लगता है, तो इसका टेस्ट थोड़ा सा आपको कसैला लगेगा, लेकिन टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगेगा। आप इसमें अपने मनपसंद मिर्च मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने बहुत ही कम मिर्च मसालों के साथ इसको बनाया है और मैंने इसको चाय के साथ ट्राई किया था। आप अपनी किसी भी मनपसंद चीज़ के साथ इसको ट्राई करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको इसका टेस्ट, स्वाद कैसा लगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करके बताइए कि आप मेरी ये recipe वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। फिर मैं मिलूँगी एक ऐसी ही नई recipe वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। दोस्तों प्लीज़ आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट है, एक छोटी सी वीडियो है, प्लीज़ आप लोग पूरा वीडियो देखिए। और दोस्तों अच्छा खाएं, खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। फिर मैं मिलूँगी एक ऐसी ही नई recipe वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।